ओम चान्ती हम सभी इस्वरी वर्दानों की पालनामे पल रहे हैं वे स्वयम हमारे लिए सरुख जाने लेकर आए हैं वे हमसे बहुत प्यार करते हैं और अपने योग्य बच्चों को सब कुछ दे देना चाहते हैं ताकि उसकी महान, सक्तिसाली और योग्य संथान दो युग तक तो क्या चारो युग संसार को संभालते रहें संसार के काम आते रहें वो आए हैं और हमें कहते हैं अब दिनंतर मुझसे योग्युक्त रहो तो तुम सर्व खजानों की खान बन जाओगे प्यार से भी भरपूर तो शक्तियों से भी भरपूर बाप के प्यार में जब हम मगन हो जाते हैं तो आत्मा को कई सुन्दर अनुभव होने लगते हैं इस प्यार और अधिकार से बाबा की बहुत बड़ी सहयोग की शक्ती हमारे साथ रहती है और उसके सुन्दर सुन्दर अनुहव हमें प्राप्थ होते रहते हैं सक्तिसाली के तो बात ही क्या कहें जो सार्व सक्तिवान है उसकी सक्तियां जिनात्माओं के साथ हो सोचले वो कितने सक्तिसाली होंगे पहचाने अपनी सक्तियों को यूज करें संकल्प के द्वारा इन सक्तियों को और अपन जीवन को निर्विग्न बना दें और ये भी याद रखें आने वाला समय कुछ और है विश्व की सेवा उनात्माओं के द्वारा होगी जिनोंने अपने को सर्व खजानों से भरकूर किया है बाकी सभी पीछे आजाएंगे केवल योग युगत आत्माएं महान इस्थिती को प्राप्त की हुई आत्माएं आगे आजाएंगी स्टेज पर उपर आजाएंगी और उनके द्वारा ही सब का कल्यान होगा सब चाहेंगे ये महान आत्मा हमें द्रस्ती दे दे ये महान पुरुस हमारे सिर्फ करहात रख दे ये वर्दानों से भर पूर आत्मा दो वचन बोल दे हमारा कल्यान हो जाए और ऐसे संपन्ना आत्माओं के वाइब्रेशन्स सब को बहुत बड़ी मदद देंगे उन्हें सचे सहारे का अनुभव करेंगे उन्हें लगेगा हमारे इस देव, इस देवियां, हमारे शिव सक्तियां, हमारे साथ हैं या ये फरिष्ते हमारे साथ हैं जैसे हम बावा के साथ के नशे से निश्चिन्थ हो जाते हैं वैसे ही अनेक आत्माएं हमारे साथ के नशे से निश्चिन्थ और भरभूर अनुभव करेंगी तो आईए हम सभी अपने को योग युप्त करके सर्व खजानों का भंडार बने प्यार भी एक खजाना है सुक्ष्यांति भी बहुत बड़ा खजाना है तो दूसरे की दुआएं और भगवान की दुआएं भी हमारे लिए बहुत बड़ी संपत्ती है खुसी संकल्प सकती समय ये सब हमारे अनमौल खजाने हैं हम स्वयम में ये सब भरते रहें जीवन में अगर किसी के लिए कटूता है मन अगर इसा रेश की अगनी में जलता है अगर संबंदों में बहुत जादा नफरत फैली हुई है अगर मन सदा एक विखैले अनुभ़ों से गुजरता रहता है लगता है कोई अपनाना इसारव स्वारती है मन में खिंता रहती है तो हम बहुत सुन्दर अनुभ़ों से दूर रहेंगे इसलिए अपने ठित को सरवात्माओं के लिए और अपने प्यारे बाबा के लिए प्रेम से भरें और एक प्लान बनाएं कि अच्छे से अच्छा योग हम सारा दिन कैसे कर सकेंगे न अच्छा योग होगा वा सम्भरपूर होते जाएंगे स्वयम भगवान ने राज्योग सिखाया है सोचे कितनी बड़ी चीज है उसने स्वयम सिखा दिया मेरे प्यार में मगन कैसे रहो मुझे अभिकार की रसी में कैसे बांद लो मुझे अपना बना कर मुझसे सब कुछ प्राप्त कर लो तो आज सारा दिन हम सहज भाव से अभ्यास करते रहेंगे मैं मास्तर सर्व शक्तिवान हूं और परमधाम से बाबा की शक्तियों की किरने मुझे पर पड़ रही हैं चलते फिरते सहग भाव से मानो उपर से शक्तियों की किरनों की बरसात हो रही है ओम चंद